वेल्दी रहने के लिए अपनी डायेट में फॉलो करें पांच टिप्स हमेशा रहेंगे सिर्थ नमबर एक फाल और सब्जियां खाने हम सबी जानते हैं कि मौसमी फाल और सब्जियों को दो से तीन वाग खाना चाहिए ये पोसक तत्वों से भरपूर होते हैं और बीमाज़ों से बचाने में मदद करता हैं अगर आप स्वच्स गोजन के इस दांतों का पालन करते हैं तो सबसे पहला नियम हो कि आपकी डायक में प्रिक्रितिक चीरें जादा हों सिर्फ फल और सब्जियों पोसक तत्वों से भरपूर होता है इसमें एंटी, ऑक्सिदेट, मिनेरल, कवर्स, प्रोटीन, फाइवर की भरपूर मात्रा होना चाहिए इन चीरों को खाने से कॉलिस्ट्रोल, टाइक टू, डायवर्टीज का खत्रक कम हो जाता है मौसमी फल और सब्जियों में केमिकल की मात्रा कम होने की असंका होती है कुछ अध्यानों में पाया गया है कि मीट का सेवन कम करना स्वास्त के लिए फायदे मन्द होता है खास तोर पर प्लास्ट बैस्ट डाइट में मीट का सेवन कम करना चाहिए एक अदम सिर्फ आपके स्वास्त के लिए नहीं अच्छा है बल्कि पर्यावरण के लिए भी अच्छा है अपनी डाट में फाइवर वाली चीनों का सेवन करें जिसकी सबसे जादा जरूरत है मीत के बिनावी सरीर के पोसक तत्वों की जरूरत को आसानी से पूरा किया जा सकता है जब आप स्वास्त बोजन करते हैं तो यह महत्पूर है कि आप अपने लिए सही अनाच का चुनाव करें और ध्यान दें कि आप जो भी खा रहे हैं वो केमिकल रहित प्रजिटिव से मुक्त होना चाहिए इसलिए स्वास्त चीजों में अनाच का नाम सबसे पहले आता है क्योंकि इसमें सबसे कम केमिकल युक्त चीजों का इस्तमाल होता है यह पूरी तरह से प्रकृतिक होता है अब चाबुत अनाज में ओर्ट्स के ओनिया समयत अन्य चीजों को सामिल कर सकती है जो पाचन और इम्म्यूनिटी को बढ़ावा देने में मदद करता है इसके साथ ही भजन गटाने में मदद करता है नमबर चार पोसेस्ट फूड और रिफाइंड कवर्ट्स का सेवन ना करें अपनी डाइट में रिफाइंड कवर्ट्स और पोसेस्ट चीजों का सेवन कम से कम करना चाहिए अपने अहर हैं जंग फूड और फैक्ट फूड का सेवन कम करें ज्यादा तर fat foods, juice और junk food में कई तरह के preservatives को मिलाया जाता है। इन चीजों में केलोरी की मात्री अधिक होती है और पोसकतत बहुत कम होती है। 5. sodium और सुगर वाली चीजों का कम सेवन करें। healthy lifestyle के लिए अपनी डाइट में refined sugar, sodium और सुगर वाली चीजों को सीमित करें। ज्यादा तर लोगों को पता नहीं होता है कि बिशिस्टक chips, bread में सुगर और sodium होता है। जो सेहत के लिए नुकसान दायक होता है। इसके अलावड ट्रिक्रिक्स, सोडा, मिठाई, रेड़ी, टू, इट, चीजों का सेवन कम करें। आप इसकी बज़ाए, फ्रूट और ट्रिक्रिक्रिक्स मिठास वाली चीज़े खाएं। एलडी रहने के लिए अपनी डायेट में फॉलो करें पांच टिप्स हमेशा रहेंगे सिर्ट नमबर एक, फाल और सबजियां खाएं।